हम लोग shrimad bhagavad gita के ग्यारहवें अध्याय के इकतालीस और बयालीस श्लोक को देखेंगे। आपने अर्जुन की स्तुति को सुना और अब अर्जुन क्षमा प्रार्थना कर रहे हैं भगवान से इन दो श्लोकों में। भगवान के विश्व रूप को भगवान उन्हें देख लिया और अब उनका बड़ा एक अद्भुत भाव है। वह भगवान को मित्र के रूप में भी स्मरण कर रहे हैं कि भगवान से उनकी मित्रता थी या है, थी मतलब है, नष्ट तो नहीं हो सकती, मतलब मित्रता का बर्ताव उन्होंने किया है, लेकिन अब जो उनने भगवान का विश्व रूप देख लिया है, इसमें इस कारण से वह अब ऐसा अनुभव कर रहे हैं, ऐसा सोच रहे हैं कि उनके द्वारा तो भगवान का अपराध ही हुआ है। जैसे थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए कि एक प्राइम मिनिस्टर है और प्राइम मिनिस्टर अपने पोते को अपने कंधे पे या घोड़ा बना हुआ उस पर वो चढ़ा करके घूम रहा है, तो अब वो बच्चा तो कॉन्शियस नहीं है, बच्चा तो यही मानेगा कि ये मेरे घोड़ा, यस एग्जैक्टली, ये तो मेरा घोड़ा है, चल मेरे घोड़े टिक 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 करेगा वो। और वो इसीलिए अधिकार से कह पाता है क्योंकि वह जानता है कि मेरे दादाजी है। लेकिन अब ये प्राइम मिनिस्टर हैं, यह वह नहीं समझ पाएगा। ये सच्ची बात है, प्रभुपाद जी समझाते हैं एग्जाम्पल को। Winston Churchill second world war में उनसे कोई व्यक्ति मिलने गया, हम उनका गुणगान नहीं कर रहे हैं, खाली बोल रहे हैं एग्जाम्पल जो प्रभुपाद देते हैं। बहुत, बहुत अच्छे व्यक्ति थे या नहीं थे हमको पता नहीं है, I have no feelings for him, लेकिन शक्तिशाली व्यक्ति थे, इतना बात सत्य है। तो कोई व्यक्ति मिलने गया उनसे, तो सेक्रेटरी ने बोला कि अभी सर व्यस्त हैं, अभी नहीं मिल पाएंगे। अच्छा व्यस्त हैं, तो काफ़ी समय बीत गया, तो उसने देखा कि ये क्या कर रहे हैं, ऐसा क्या व्यस्त है, ऐसा क्या मीटिंग कर रहे हैं। तो की होल से देखे कि उनका पोता अपने उनके कंधे पे, उन्हें कंधे नहीं, पीठ पे चढ़ा हुआ है और वो घोड़ा बन करके चल रहा है। वो बोला चल मेरे घोड़े टिक टिक टिक, ऐसे उनको फटाफट अपने छोटी सी चीज़ से मार रहा होगा और उससे उनको बहुत प्रसन्नता हो रही है। अब ये बताइए कि क्या उस व्यक्ति की या किसी और व्यक्ति की क्षमता है इस तरह से कि भाई वो विंस्टन चर्चिल के ऊपर चढ़ जाए और बोले कि चल मेरे घोड़े टिक टिक टिक, वो सीधे उसको फायर ब्रिगेड के सामने डाल देंगे, गोली, गोली मार दी जाएगी। ऐसा तो वो सोच भी नहीं सकते, ऐसा कोई सोच भी नहीं सकता कि प्राइम मिनिस्टर के कंधे पर चढ़ जाएगा वो। लेकिन आत्मीयता होने के कारण भक्त ऐसा करते हैं। तो ये आत्मीयता के कारण अर्जुन ने जो भगवान के मजाक बनाया उसके लिए वह क्षमा प्रार्थना इसलिए करना है क्योंकि अब भगवान के ऐश्वर्य का अनुभव है, भगवान की योजना से कर रहे हैं। उनने प्रार्थना करी थी, भगवान ने दिखाया, तो इन दो श्लोकों में वह क्षमा कर मांग रहे हैं। तो मेरे पीछे बोलिए, सखेति मत्वा प्रसभम यदुक्तम हे, हे कृष्ण हे यादव हे सखेति।
सखेति मत्वा प्रसभं यदुक्तं हे कृष्ण हे यादव हे सखेति।
अजानता महिमानां तवेदं मया प्र, मया प्रमादात् प्रणयेन वापि।
अजानता महिमानं तवेदं मया प्रमादात् प्रणयेन वापि।
सत्कृतोऽसि विहारशय्यासन भोजनेषु।
यच्चावहासार्थमत्कृतोस्
आ आ आ आ। यच्चावहासार्थमसत्कृतोऽसि विहारशय्यासन भोजनेषु।
यच्चावहासार्थमसत्कृतोऽसि विहारशय्यासनभोजनेषु।
एकोऽथवाप्यच्युत तत्समक्षं तक्षामये त्वामहमप्रमेयम्।
एकोऽथवाप्यच्युत एकोऽथवाप्यच्युत तत्समक्षं तत्क्षामये त्वामहमप्रमेयम्।
तत्समक्षं तक्षामये त्वामहमप्रमेयम्। सखेति मत्वा प्रसभं यदुक्तं हे कृष्ण हे यादव हे सखेति।
सखेति मत्वा प्रसभं यदुक्तं हे कृष्ण हे यादव हे सखेति।
अजानता महिमानां तवेदं मया प्रमादात् प्रणयेन वापि।
अजानता महिमानं तवेदं मया प्रमादात् प्रणयेन वापि।
यच्चावहासार्थमसत्कृतोऽसि विहारशय्यासन भोजनेषु।
यच्चावहासार्थमसत्कृतोऽसि विहारशय्यासनभोजनेषु।
एकोऽथवाप्यच्युत तत्समक्षं तत्साम तक्षामये त्वामहमप्रमेयम्।
एकोऽथवाप्यच्युत सत्समक्षं तत्क्षामये त्वमहमप्रमेयम्।
Srila Prabhupada जी, अच्छा इसमें से कितने लोग इस श्लोक का अर्थ समझ रहे हैं? ओके, कुछ कुछ समझ में आ रहा है। प्रभुपाद जी आज मैं सुन रहा था, वो कहते हैं कि समझ में भी ना आए, केवल बोलने और सुनने से ही महान पुण्य ट्रांसफर हो रहा है। सो will chant मोर, हम बहुत सुन, सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है। सखेति मत्वा प्रसभम यदुक्तम हे कृष्ण हे यादव हे सखेति।
सखेति मत्वा प्रसभं यदुक्तं हे कृष्ण हे यादव हे सखेति।
अजानता महिमानं तवेदं मया प्रमादात् प्रणयेन वापि।
अजानता महिमानं तवेदं मया प्रमादात् प्रणयेन वापि।
यच्चावहासार्थमसत्कृतोऽसि विहारशय्यासन भोजनेषु।
यच्चावहासार्थमसत्कृतोऽसि विहारशय्यासनभोजनेषु।
एकोऽथवाप्यच्युत तत्समक्षं तक्षामये त्वामहमप्रमेयम्।
एकोऽथवाप्यच्युत तत्समक्षं तत्क्षामये त्वामहमप्रमेयम्। सखेति मत्वा प्रसभं यदुक्तं हे कृष्ण हे यादव हे सखेति।
सखेति मत्वा प्रसभं यदुक्तं हे कृष्ण हे यादव हे सखेति।
अजानता महिमानं तवेदं मया प्रमादात् प्रणयेन वापि।
अजानता महिमानं तवेदं मया प्रमादात् प्रणयेन वापि।
यच्चावहासार्थमसत्कृतोऽसि विहारशय्यासनभोजनेषु।
यच्चावहासार्थमसत्कृतोऽसि विहारशय्यासन भोजनेषु।
एकोऽथवाप्यच्युत तत्समक्षं तत्क्षामये त्वामहमप्रमेयम्।
एकोऽथवाप्यच्युत तत्समक्षं तक्षामये त्वामहमप्रमेयम्। इसको क्या हुआ, इसको क्या हो गया भाई? एक मिनट, ठीक है। आपको अपना मित्र मानते हुए, अर्थात अपना प्राकृत मित्र मानते हुए, जैसे जगत में लोग मित्र मानते उस प्रकार मानते हुए, मैंने हठपूर्वक आपको हे कृष्ण, हे यादव, हे सखा जैसे संबोधनों से पुकारा है, क्योंकि मैं आपकी महिमा को नहीं जानता था। मैंने यह नहीं कहा कि हे विश्वरूप, हे अनंत रूप, हे सर्वरूप, यह सब नहीं कहा। अब भगवान चाहते भी नहीं थे कि कहे, लेकिन अब इनको ये अपराध बोध हो रहा है। मैंने मूर्खतावश या प्रेमवश जो कुछ भी किया है, कृपया उसके लिए मुझे क्षमा करते हैं। यही नहीं, मैंने कई बार आराम करते समय एक साथ लेटे हुए या साथ साथ खाते हुए या बैठे हुए, कभी अकेले तो कभी अनेक मित्रों के समक्ष आपका अनादर किया है। हे अच्युत, मेरे इन समस्त अपराधों को क्षमा करें। बात इतनी जबरदस्त है। कौन बोल रहा है ये? अर्जुन तो बोल रहा है तो हमको भी पता है, लेकिन इसके गुण क्या है? वो गुण ये है कि वो भगवान के साथ सोते भी थे। जिन भगवान के चरण नख की कांति तक को योगी जन मर जाते हैं, जन्म जन्म लेते रहते हैं, लेकिन देख नहीं पाते हैं, उनके साथ वह सोते थे। I mean, this is with God, sleeping with God. अगर भाई भगवान कृष्ण समझ में नहीं आ रहे हैं, भगवान के साथ गॉड, भगवान भी समझ में नहीं आते। आजकल लोगों को गॉड ज्यादा समझ में आता है। स्लीपिंग विद गॉड, भाई साहब, स्लीपिंग विद गॉड है ना। आप महसूस कर रहे हो कि मैं भगवान बोलूंगा तो आपको उतना नहीं लग रहा है, कृष्ण बोल रहा हूं तो नहीं लग रहा है, जो गॉड बोल रहा हूं तो लग रहा है ना, क्योंकि गॉड से बड़ी ऐश्वर्य के बोध होता है। अरे गॉड तो बहुत बड़ी चीज है, <laughs> भगवान बोलने से भी नहीं लग-, महसूस हो रहा है। अब मेरे को तो ऐसा लग रहा है, आप लोग कैसा लगता है? गॉड बोलने से लगता है ना बहुत बड़े व्यक्ति, नहीं लगता आपको? अच्छा, आपने गॉड सुना नहीं होगा, लेकिन जो अंग्रेज, अंग्रेजी जानते हो, गॉड मतलब बहुत बड़े व्यक्ति, कहीं वो, वहां कहीं है, हम, यहाँ नहीं, हमारे को संबंध नहीं, ऐसा करके। This is amazing.
तो इतने आत्मीयता है कि भगवान उनके संग खाते थे, सोते थे, लेटते थे। और मित्रों के संग, मित्र मंडली बोलते हैं ना, friends, friend circle, friend circle, उसमें बैठते थे, तो वहां भी उनका विनोद कभी अकेले मजाक बनाते और कभी मित्रों के समक्ष बनाते। और आप देखेंगे कि अब मैं please allow me to speak that, अरे यार शब्द बहुत चलता है। मित्र मंडली में एक दूसरे की टांग खींचना यह होता ही है। आप लोग की मित्र मंडली कभी रही होगी या होगी तो ये चलता ही है, चाहे वो स्त्रियों की हो और चाहे वह पुरुषों की हो, वो एक दूसरे की टांग खींचते ही हैं। अरे यार तुम तो ऐसे हो, अरे यार तुम तो ऐसे, ऐसा बोलते ही हैं। तो कभी अकेले में बोलते हैं और कभी साथ में रहते तब भी टांग खींची जाती है। आप लोग हम, हम गलत तो नहीं कह रहे हैं, और उसमें मजा आता है, उसमें, उसमें ऐसा कुछ नहीं कि वही कोई बुरा माने। मित्रों में इस प्रकार का बर्ताव चलता ही है और भगवान को ये अच्छा लगता, तो वो अपराध था नहीं। अपराध होता तो वो कृष्ण के साथ रह ही कैसे पाते। अपराध मीन्स अपराध, राध में संतोष, अपराध जहां भगवान का संतोष चला जाए उसको अपराध कहा जाता है। भगवान तो यहाँ खूब संतुष्ट है। जैसे वही अपने प्राइम मिनिस्टर जो भी थे प्राइम मिनिस्टर, उनके ऊपर वो चढ़ा हुआ है उनका पोता, तो बड़े प्रसन्न है, कोई अपराध नहीं कर रहा है। यहां भी देखा जाता है, आप मंदिर में देखेंगे लड़के, अ, ब-, पिताजी लोग अपने बच्चे को अपने कंधे पे लटका लेते हैं, तो उस बच्चे का पांव उनकी छाती पे टच कर रहा होता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती, खुश होके करते हैं। करते हैं कि नहीं करते हैं? तो अपराध था नहीं, लेकिन इनको अपराध बोध हो रहा था कि मैंने अपराध कर दिया, क्योंकि ऐश्वर्य, ऐश्वर्य भगवान ने प्रकाशित किया इसलिए। लेकिन एक अच्छी बात है कि यद्यपि भगवान ने अपना ऐश्वर्य प्रस्तुत किया, लेकिन भगवान की मित्रता को अर्जुन नहीं भूल पा रहे हैं। जो उनसे मैत्री का संबंध, मैत्री के संबंध के अनुसार भगवान से जो बर्ताव किए हैं उसको कभी नहीं भूल सकते हैं। He can't forget that. उनके, उनका स्थायी भाव है। ये जो भगवान ने ऐश्वर्य प्रस्तुत कर दिया तो थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस जरूर हो जा रहा है, लेकिन वह अपनी मैत्री को कभी नहीं भूल सकते हैं। ये बहुत गंभीर बात है। एक बार भी जब हमारा संबंध भगवान से पुनः स्थापित हो जाता है या एटलीस्ट कह लीजिए जागृत हो जाता है, तो आप उसे किसी भी परिस्थिति में कभी भी भूल नहीं सकते। Krishna won't allow that. Nothing, Maya can not touch you. यहां जो भी उनके मन में शोक मोह आदि हो रहा है वो भगवत इच्छा से हो रहा है, गीता को प्रकट करने के लिए। अन्यथा जिसको प्रेम प्राप्त हो गया वो कभी माया के द्वारा स्पृष्ट नहीं हो सकता, कभी भगवान को नहीं भूल पाएगा। यहां प्रैक्टिकल आप देख लीजिएगा। भले ही उनको ये याद आ रहा है कि ये भगवान है, लेकिन ये मेरे मित्र भी हैं, यह नहीं भूले हैं। और गीता के बाद फिर मित्र बन जाएंगे, फिर सारथी बन जाएंगे, फिर उनको कहेंगे चलो घोड़े हाको, और भगवान के कंधे पे अपना पांव रखकर उसे कंट्रोल करेंगे, तलवा एक्चुअली।
It's quite humbling, agreed? कोई व्यक्ति का पांव आपके गले पे हो और वो भी पब्लिक में, इज इट नॉट हम्बलिंग? शास्त्र देखिए पढ़ने की तो बात है, लेकिन आप विचार करेंगे और विचार तो भक्तों के समाज में ही हो पाता है, तो बहुत आश्चर्यजनक हो जाता है। कभी किए हैं हम लोग ऐसा कि पब्लिक में कोई व्यक्ति हमारे कर, कर, मतलब पीछे गर्दन पे अपना पांव रख के चलाए? भाई जगत में भी ड्राइवर होते हैं तो क्या ड्राइवर की गर्दन पे आप पांव रखते हैं? वो गला ही दबा देगा, है ना? क्या समझ रखा तुम हो कौन, तुम ही अमीसम। <laughs> ड्राइवर बोल देगा कि नहीं? आपने कभी ये सोचा भी नहीं होगा, ना कोई सोच सकता है इस तरह से। कहीं देखे आप इस तरह से करते हो? कोई नहीं कर सकता। और भगवान पूरे समाज के सामने, सारे क्षत्रियों के सामने सारथी बने हुए और उनको सुख मिल रहा है। तो वहां तो अर्जुन नहीं कहेंगे हम, हम तो आपका अपराध करना, क्षमा कीजिए ना। यहां केवल एक भावना उनके हृदय में जागृत हो गई भगवान के ऐश्वर्य को देख के। तब आपकी इदम महिमानाम, इस महिमा को अजानता, नहीं जानकर, कौन सी महिमा जो आपने दिखाई अभी, विश्वरूप रूप, विश्वरूप की जो महिमा भगवान ने दिखाई थी उसको नहीं जानने के कारण प्रमादात मतलब पागलपन, प्रमादवश, प्रणये न वा अपि, या फिर प्रणयवश अर्थात प्रेमवश। एक व्यक्ति प्रमाद में व्यक्ति समझ नहीं पा रहा है कि वह किस किस से डील कर रहा है, तो वहां वह ऐसा अपराध कर लेता है। और एक होता है कि व्यक्ति प्रेमवश अपराध कर देता है, वो जान रहा है कि महान है, लेकिन अब प्रेम के कारण वह मर्यादा का अतिक्रम कर देता है। तो या तो मैं अपने पागलपन की वश या प्रेमवश, आपके प्रति प्रेम के वश, सखा इति मत्वा, आप मेरे सखा हैं ऐसा मानकर, हे कृष्ण, हे यादव, हे सखे इति, इस प्रकार यत प्रसभम मया उक्तम, जो हठ पूर्वक मेरे द्वारा कहा गया। हठ पूर्वक मतलब बार बार बोल रहे हैं, कृष्ण, हे सखा, हे यादव, अच्युत यानी हे अच्युत, विहार शय्यासन भोजनेशु, विहार में यानी विहार जैसे कि घूमने जाते थे, घूमने जा रहे थे, तो आपने देखा सुना होगा कि भगवान कृष्ण और अर्जुन इधर यमुना जी के तट पे विहार करने गए थे, तो वहां उनको कालिंदी मिलती है, यमुना जी की शादी वहां पे भगवान कृष्ण से होती है। तो ऐसे कई जगह घूमने जाते थे, खांडव प्रस्थ में भी गए थे भगवान, खांडव प्रस्थ नहीं, खांडव वन गए थे अर्जुन संग। तो अर्जुन संग बहुत सारे स्थानों पे भगवान गए थे, तो वहां की बात करने की बहुत सारे विहार करने गए। जैसे जगत में आपने देखा होगा कि बहुत बार दोस्त लोग ना, वो करने दीजिए, वो अधिकार है, वो नए व्यक्ति है, वो, वो स्पेस्ड आउट हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। ऐसे क्लास करते हैं ना। अगर आपके लिए फ़ोन महत्वपूर्ण है तो आप आए ही क्यों क्लास में? आप आते ही डांट खाना चाहते हैं।
फोन की, फोन में मिर्ची का फोटो देख रहे हैं। <laughs> अरे भाई आपको वही देख रहा है तो फिर आप बाहर जाके <laughs> मिर्चियाँ बिक रही हैं उसको देखते रहिए। विचार करना चाहिए ना कि क्या कर रहे हैं। ये इसे कहते हैं प्रमाद। अब हम डांटना नहीं चाह रहे हैं, यही कहते हैं प्रमाद। क्या चल रहा है, भगवान का संपर्क प्राप्त हो रहा है और आप कुछ सोच रहे हो। You are coming by choice ना, नॉट बाय फोर्स। तो विहार का मतलब होता है, आप लोग कभी विहार नहीं किए हुए मित्रों के संग? घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, टहल रहे हैं, टहलते तो होंगे कभी मित्रों के संग, तो उसको टहलना कहता है, टहल के करने जाता है तो उसको विहार कहते हैं। शयन सोते समय, आसन मतलब बैठते हुए, और भोजन इत्यादि के समय एक यानी निर्जन में, अथवा तत्समक्षम, तत्समक्ष मतलब उनके समक्ष, अथवा अन्यान्य बंधुओं के समक्ष। तत् का मतलब होता है वह या उन, तो उनके समक्ष मतलब याद है ना, उनके समक्ष आपने भाषा जरूर सुनी होगी, आपको याद है ना उनके सामने आपने बात बोली थी, तो उनका मतलब कुछ भी हो सकता है, वो मित्र हो सकते हैं, कोई रिश्तेदार हो सकते हैं, वो सभी तो उनमें आ जाएंगे। तो तत्समक्षम मतलब जितने भी अन्य अन्य थे साथ में, मान लीजिए प्रद्युम्न थे, अनिरुद्ध थे, या और भी कोई लोग सामने होंगे, तो अर्जुन बोल दिए होंगे। जैसे एक घटना आती है, घटना तो बड़ी लंबी है, लेकिन एक ब्राह्मण के पुत्र मर जाते थे, जैसे ही जन्म लेता था, उनका बच्चा जन्म लिया करता था, तो वह आकर के भगवान को गाली दे रहा है, वो गाली मतलब डांट लगा रहा है। और उस उस समय, उस साल इत्तेफाक से अर्जुन भी वहां थे, तो वहां अर्जुन बड़ा बड़ा बोलने लगे कि मैं बचाऊंगा, आप चिंता मत करिए। तो ब्राह्मण गुस्से में बोला कि जब ये भगवान नहीं बचा पा रहे हैं, वसुदेव नहीं बचा पा, वासुदेव नहीं बचा पा रहे हैं, तब आप क्या बचाएंगे? तो वहां अर्जुन बड़ा बड़ा बोलने लगे, मैं वासुदेव नहीं हूं, मैं ये नहीं हूं, मैं वो नहीं हूं, मैं गांडीवधारी अर्जुन हूं, एज if कि वो भगवान से श्रेष्ठ है। और भगवान और चुपचाप सुन रहे हैं, अच्छा अच्छा ठीक है। <laughs> तो इस तरह से पूरे महल के में, पूरी सभा के सामने बोल देना कि मैं वासुदेव नहीं हूं, अर्थात मैं उनसे श्रेष्ठ हूं, मैं गांडीवधारी अर्जुन हूं, मैं उनसे श्रेष्ठ हूं, यही कह रहे हैं ना। तो भगवान का अपमान हुआ कि नहीं? तो ये प्रमादवश हुआ, यहां प्रेमवश नहीं, मैं प्रमादवश हुआ। लेकिन ये सब समझना चाहिए कि भगवान की लीला शक्ति के द्वारा संपादित हो रहा है, लेकिन एक्सटर्नल जो एनालिसिस होगा वो ये होगा कि प्रमादवश। प्रमादवश, प्रमाद का मतलब होता है व्यक्ति को पता ही नहीं चल रहा है कि वह क्या बोल रहा है। आप देखेंगे कि सीनियर भक्त भी कभी-कभी क्लास के बाद बोलते हैं कि हमसे प्रमादवश कुछ गलती हो गई हो प्रवचन में, तो आप उसे सुधार कर ग्रहण करेंगे। प्रमाद में जैसे एग्जाम्पल, एक बार एग्जाम्पल दूंगा, मैं अपना एग्जाम्पल दे रहा हूं कि मैं बोलना चाह रहा था इमली के पत्ते का सब्जी बनती, और मैं बोला नीम के पत्ते की सब्जी बनती, तो अब कहाँ इमली और कहाँ नीम। तो भक्त सुन रहे थे तो तुरंत वहां पर करेक्ट की, प्रभु जी नीम कहाँ से आ गया? <laughs> उन्होंने कहा ओह, तो अब सोच रहा है कुछ और मुख से कुछ और बोल रहा है। कभी कभी आप लोग संग भी होता होगा, अनलेस आप लाइक मुक्त पुरुष हो तो। तो हम जान रहे हैं कि कुछ सोच रहे हैं कुछ, मन में इमली की फोटो, पेड़ की फोटो आ रही है, लेकिन मुख से बोल निकल रहा है नीम। तो कई बार ऐसा हो जाता है। तो इसे कहते हैं प्रमाद, मतलब न ना समझी में बोलना।
तो इस प्रकार से होता है। तो अब यहाँ पे वो कह रहे हैं कि ऐसे समय में चार चार जगह बताई, विहार, शयन, आसन और भोजन इत्यादि। इसके समय एक निर्जन और बंधुओं के समक्ष, यानी कि यह भी हो सकता है कि सो रहे तो कुछ और लोग हों या खाना खा रहे तो अन्य लोग भी बैठे हों। खाना खा रहे हो तो जरूरी नहीं कि केवल वही और अर्जुन भी हो, अर्जुन ही हो, और लोग भी हो सकते हैं और वहां भी मजाक बना देंगे। खाने के समय भी बहुत मजाक होता है क्योंकि व्यक्ति प्राय खाने के समय बहुत खुश रहता है। और अर्जुन जब खाना खा रहे हैं द्वारका में या कहीं पे तो उनको कोई मतलब भी नहीं कि चावल कच्चे हो, तो वो डिस्कशन तो आना ही नहीं कि चावल कच्चे क्यों हैं, दाल में मिर्ची क्यों है, घी कम डाला या मेरा लीवर डाउन है, ये सब बातें इनकी होती नहीं। इस तरह की बीमार तो होती नहीं। आप समझ रहे हैं कि भाई यहाँ चर्चा चलती है, अरे इतना ये डाल दिया वो कर दिया तो खाना बनाना नहीं आता। अब रुक्मिणी माता को खाना नहीं बनाना आता है। अब रुक्मिणी माँ खाना बनाती होंगी, बनाती हैं, या अन्य रानियां खाना बनाती तो, तो अमृत तुल्य है, उसमें तो कोई दोष निकालने की बात ही नहीं है। तो खाना खाते होंगे तो और आनंद की बातें करते होंगे, अरे यार देखा वो यहाँ पे ऐसे किया, देखा वहां से ऐसे किया, तो ऐसे करके वहां पे भी अर्जुन अपमान की, ऐसा वो सोचते हैं। अच्छा, इनके समक्ष अवह अवहासार्थम, अवहास को आप परिहास से मिला मिलता जुलता शब्द समझ के परिहास के लिए समझ लीजिएगा। अच्छा, अविहास नहीं समझ में आ रहा तो परिहासार्थम सुनिए इसको। परिहासार्थम का क्या अर्थ हुआ? परिहास के लिए। उसमें हास दिख रहा है कि नहीं? अवहास में हास दिख रहा है कि नहीं? परिहास, परितहास, अवहास मतलब बढ़िया से हास मतलब मजाक के लिए, आपका मजाक बनाने के लिए। आप जो असत्कृत असत्कृत असि असम्मानित हुए, तत्त्वाम अप्रमेयम क्षामये, उन सब के लिए आपसे मैं आपसे जो अपरिसीम है, जिनकी कोई सीमा नहीं है, उनसे मैं क्षमा याचना कर रहा हूं, क्योंकि आपकी किसी भी गुण की कोई सीमा नहीं है, इसलिए आपकी क्षमाशीलता की भी कोई सीमा नहीं है, और आप अच्युत भी हैं। पिछले श्लोक भी आपने शुरुआत में अन्वय में देखा, आप अपने भक्तों पर कृपा करने से चूकते नहीं हैं और आपकी क्षमाशीलता की कोई सीमा नहीं है, इसलिए मैं आपसे क्षमा मांग रहा हूं, यद्यपि मेरे अपराध क्षम्य नहीं हैं, अर्थात क्षमा योग्य नहीं है। सखा इति मत्वा, आप मेरे सखा हो इस प्रकार मानकर, सखा मतलब प्राकृत सखा, जैसे जगत में मित्र होता है ऐसा मानकर, प्रसभम यदुक्तम, हठ पूर्वक जो मैंने कहा, यदुक्तम जो मैंने कहा, क्या कहा भाई? हे कृष्ण, हे यादव, हे सखेती। अब एक मन में प्रश्न आ जाएगा कि ये कृष्ण बोलना क्या अपराध है? एक बड़ी अजीब सी बात है। तो क्या हम ये जो Hare Krishna Hare Krishna कर रहे हैं, ये अपराध कर रहे हैं? <laughs> ये तो बड़ी अजीब बात। तो देखिए उनका यहाँ पे कहने का आशय है कि कृष्ण जो एक अर्धरथी वसुदेव का पुत्र है, इस तरह से मैंने सूचित करते हुए कृष्ण बोला है, मैंने श्री कृष्ण नहीं बोला।
मैंने श्री कृष्ण बोला, ए कृष्ण, तो ये कृष्ण कौन? वसुदेव का लड़का। वसुदेव कौन? अर्धरथी के लड़का। और मैं कौन हूं? मैं अतिरथी हूं। अच्छा, यादव बोलने से क्या है? हम लोग तो बोलते हैं यादवाय माधवाय केशवाय नमः, सुना है ना? क्या शुरुआत कैसे होता है? हरिहराय नमः कृष्ण यादवाय नमः, यादवाय माधवाय केशवाय नमः। तो अपराध कर रहे हैं। तो कहते नहीं, यहां यादव कहने से अपराध इसलिए है क्योंकि मुझे आपको यदुश्रेष्ठ कहना चाहिए था, यदुनंदन कहना चाहिए था। यादव कहने से यह बोध आ रहा है कि आप यादवों में कोई एक हैं जिसको राज्य प्राप्त करने का अधिकार नहीं है। पुरु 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 ये, पुरु नहीं, यदु महाराज को ययाति महाराज अपने पिता का श्राप मिला था कि तुम्हारा कोई वंशज राजा नहीं बनेगा, और ये सब यदुवंशी थे, इस कारण से इनको राज्य नहीं मिलता था, राज्य का राज्य नहीं कर पा रहे थे। तो यादव कहने का अर्थ यह है कि तुमको राज्य का अधिकार नहीं है, लेकिन मैं पुरुवंश का राज्य अधिकारी हूं। तो इस अर्थ में मैंने अपराध किया। और सखा मतलब सामान्य प्राकृतिक मित्र, मित्र मान रहा हूं, तो इसलिए अपराध किया। ऐसा बस सोच रहे हैं। भगवान तो इसीलिए अर्जुन को प्रेम करते हैं। बात आ रही तो मैं बोल रहा हूं। दुर्योधन एक बार भगवान से बड़े दुखी होकर बोले कि हम भी आपके संबंधी हैं और अर्जुन भी संबंधी है, आप अर्जुन से प्रेम करते हैं, हमसे प्रेम क्यों नहीं करते? तो उन्होंने कहा अच्छा। तो एक बार वो क्या बताता हूं उसको, एक बार अर्जुन सो रहे थे और दुर्योधन को भगवान कृष्ण लेकर के गए और कहा देखो क्या हो रहा है। तो अर्जुन की रोम रोम से कृष्ण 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 ऐसा शब्द प्रकट हो रहा था। वो सोते हुए भी इस प्रकार से कृष्ण भावना भावित थे। तो कृष्ण शब्द बोलने में अपराध नहीं है, लेकिन वो इस एटीट्यूड से ऐसा मान रहे हैं, आचार्य ने समझाया है कि जिस एटीट्यूड से बोल रहे वह ठीक नहीं था। अन्यथा कृष्ण तो सबसे पर, परम पवित्र नाम है। परब्रह्म को क्या है? कृषि भूवाचका शब्द णच निवृत्तिवाचका तयोर ऐक्य परम ब्रह्म अभिधीयते। कृषि जो है वह, क्री जो है वह भूवाचक है अर्थात सत्तावाचक, और णच निवृत्तिवाचक, ना शब्द जो है वह सत्तावाचक है अर्थात आनंद। भगवान की सत्ता ही आनंदमय है, इसलिए परमा परम ब्रह्म को कृष्ण अर्थात परम आनंदमय जिनकी सत्ता है उससे अभिधीत किया जाता है, उनको इंगित किया जाता है। तो कृष्ण शब्द तो आनंदमय है, भगवान का नाम लेना तो अपराधों को नष्ट करने के साधन है, लेकिन यहां अर्जुन ऐसा सोच रहे हैं कि मैंने इस भाव में लिया इसलिए अपराध है। तो प्रश्न होगा कि आपने ऐसा किया क्यों? तो कहते अजानता महिमानाम तवेदम, आपकी इस महिमा, इदम महिमा, ये जो आपने महिमा दिखाई कि आप विश्व रूप हैं, इसको तब इदम महिमानम, आपकी इस महिमा को नहीं जानने के कारण मैंने ऐसा किया, नहीं तो जाना। और मया प्रमादात प्रणयेन वापि, मेरे द्वारा असावधानीवश या प्रमादवश या फिर प्रणय अर्थात प्रेम के कारण ऐसा किया गया हो तो उसके लिए आप मुझे क्षमा कीजिएगा।
ये तत्शामय जो आया है दूसरे श्लोक में, उसका अन्वय इस पहले श्लोक से भी होगा कि मैंने जो आपको इस प्रकार से प्रमादवश या प्रणयवश कृष्ण यादव सखा इत्यादि कहा है, आपकी महिमा न जानते हुए उसके लिए आप मुझे क्षमा कीजिए। ऐसा नहीं कि जो बयालीसवें बयालीसवें श्लोक में वो कह रहे हैं बस उसी के लिए क्षमा मांग रहे हैं, नहीं, जो इकतालीसवें में जो कहा है किया कहा है उसके लिए भी क्षमा मांग रहे हैं। अच्छा, यच्चावहासार्थम, और जो परिहास के लिए असत्कृतोसी, आपका जो असत्कार हुआ है, असत्कार हुआ है, कहा? विहार के समय, शैया के समय यानी सोने के समय, आसन मतलब बैठते हुए, और भोजनेशु भोजन के समय, एक अकेले में, अथवा अप्युच अथवा अपि अच्युत तत्समक्षम, अथवा हे अच्युत अन्यों के समक्ष जो आपका असत्कार हुआ है, तत्क्षामये, उसको आप मुझे आप मुझे उसके लिए क्षमा कीजिए। त्वाम अहम प्रमेयम, त्वाम का मतलब आपका जो असत्कार हुआ है उसके लिए मैं क्षमा मांगता हूं। हे अप्रमेय, हे अपरिसीम, हे अनंत। श्रीधरी तो चल दीजिए। अब सखेती इत्यादि दो श्लोकों द्वारा भगवान से क्षमा मांगते हैं। आपको मैंने प्राकृत अर्थात साधारण सखा मानकर जो कुछ हठपूर्वक या तिरस्कार पूर्वक अनुचित कहा हो उसको आपसे क्षमा मांगता हूं। ऐसा होना चाहिए, कराता नहीं, आपसे आपसे क्षमा मांगता हूं। इस प्रकार इस श्लोक के वाक्य का बाद वाले श्लोक में आए हुए त्वाम क्षामये इस वाक्य के साथ अन्वय है। ये कुछ समझ पा रहे हैं? बयालीसवें में एंड में बोला है कि आप क्षमा कीजिए, लेकिन उसको आपको इकतालीसवें में भी जोड़ना होगा। वह कहना कौन सा है? हे कृष्ण, हे यादव, हे सखे, अनुचित उक्ति में कारण यह था कि आपकी महिमा को और इस विश्वरूप को ना जानने वाले मुझ अर्जुन के द्वारा प्रमादवश अथवा स्नेह के कारण जो कुछ कहा गया हो उसके लिए क्षमा मांगता हूं। हे अच्युत, परिहास के निमित्त यानी परिहास के लिए जो खेल आदि में अर्थात घूमते फिरते, सोते बैठते और भोजन करते समय एवं अकेला रहने पर अथवा अर्थात सखाओं से रहित गुप्त स्थान में स्थित होने पर जहां और कोई सखा ना हो, अथवा उन लोगों के सामने यानी उन परिहास करते हुए सखाओं के सम्मुख ही मेरे द्वारा जो आपका तिरस्कार किया गया हो उस समस्त अपराध मात्र को अप्रमेय यानी जिनका प्रभाव चिंतन करने में ना आ सके ऐसे आपसे मैं क्षमा कराता हूं, मतलब क्षमा मांगता हूं। तो ये तो पूरा पिक्चर दे दिए। अब हम आगे टीकाओं को देखते हैं। ये समझ में आ रही थी टीका, कुछ भाषा समझने में दिक्कत आ रही थी इसी गीता भूषण टीका देखिए।
अपने मित्र कृष्ण को सहस्त्र शीर्ष आदि लक्षण से युक्त देखकर, यानी हजारों वाले, हजारों मुख वाले रूप में देखकर, उनकी स्तुति करके, प्रणाम करके अर्जुन अब सख्य मिश्रित ऐश्वर्य ज्ञान से उनके, उनसे अनुनय करते हैं। दो श्लोकों में उनसे विनय प्रार्थना करते हैं। एक जो बात यहाँ पे ध्यान देने वाली है वो क्या है? सख्य मिश्रित ऐश्वर्य ज्ञान। वह यह भी जान रहे हैं कि कृष्ण मेरे मित्र हैं और वो यह भी जान रहे हैं कि ये भगवान है। ठीक है, यह सोचते हुए कि आप भगवान कृष्ण केवल मेरे मित्र हैं और आपके विश्व रूप की महिमा महानता का अनुभव न करने के कारण मैं अकस्मात और सावधान न रहते हुए यह सख्य प्रेम के कारण आपसे कुछ कह देता था, मैं उसके लिए आपसे क्षमा मांगता हूं। अब इसको थोड़ा समझिए। देखिए, कोई अगर श्रेष्ठ व्यक्ति आपके संबंध में है तो कभी-कभी आत्मीयतावश व्यक्ति कुछ ऐसा कह देता है जो कि अपराध से युक्त होता है। ये होता ही है, जिसे कहते हैं फेमिलियरिटी ब्रीड्स कंटेम्प्ट। दूर से व्यक्ति बहुत संभल करके बात करता है, पास जाता है तो कुछ समय के बाद वह उस व्यक्ति को सामान्य रूप में देखने लगता है। ये, ये प्रवृत्ति होती ही है। हाँ, मर्त बुद्धि या काइंड ऑफ मस मर्त बुद्धि भी कह सकते हैं। तो उस कारण से व्यक्ति अपराध कर ही देता है। अब भगवान में कोई दोष तो नहीं है, लेकिन उनको एक प्राकृत व्यक्ति के रूप में मान करके, प्राकृत, हाँ बोला है ना, प्राकृत सखा के रूप में मान करके वो ऐसा करते हैं। देखिए, ये सब भगवान की योग माया के द्वारा हो रहा है, ये महामाया के द्वारा नहीं हो रहा है, लेकिन ऐसा हुआ है। और ये अकस्मात और सावधान न रहते हुए वाली बात मैं समझा पाया हूं। क्या आपने कभी ऐसा किया है? Yes, yes, there is very high possibility that we do that. भाई हम तो ऑन द सेफ साइड रहकर अपने गुरु महाराज से बहुत दूर रहते हैं। हमने कहा वैसे भी नज़र कमजोर है, चश्मा लगा हुआ है, कुछ और उसमें दोष दिख गया तो जो है थोड़ी बहुत भक्ति वो भी खत्म हो जाएगी। महाराज स्मरण कर रहे थे, स्मरण उसका अपराध है नहीं, हमको बहुत डर लगता है। Because we have a very strong tendency, we cannot understand how a pure devotee thinks. वो क्या सोच रहे हैं, किस लिए कार्य कर रहे हैं, समझना बड़ा मुश्किल है। एक आप एक बात आपको बताता हूं परम पूज्य राधानाथ महाराज के बारे में। एक गधा है, असली में गधा वाड़ा फार्म में है। अब वो कैसे आया हमको नहीं पता, कैसे आया तो उसको कहानी हमको नहीं पता, गौरांग प्रभु सुनाते हैं। तो महाराज ने कहा कि इसको पालना है, तो अब गौरांग प्रभु को चिंता हो गई कहीं ये गधे को कौन पालेगा। <laughs> गधा को पालने का कोई पुण्य मिलता हो ऐसा शास्त्र में वर्णन भी नहीं, गाय तो पाली जा सकती, गधा क्यों पाला जाए। तो महाराज को पूछे कि महाराज मुझे कोई नहीं मिलेगा इस गधे को की सेवा करने के लिए। तो महाराज बोले ठीक है तो तुम करना। और फंस गए <laughs> मैं कैसे गधे की सेवा करूंगा। तो फिर अब जो भी उन्हें किसी को लगाया सेवा करने के लिए तो उसका भी सत्कार हुआ, मतलब सत्कार <laughs> खिलाया पिलाया गया, वो स्वस्थ रहा। तो अब कुछ समय के बाद कुछ विदेशी लोग उस वाड़ा फार्म में आए और उन्होंने देखा कि अरे यहाँ तो गधे को भी इतना प्रेम किया जाता है, तो ये आपस में भक्त लोग कितना प्रेम करते होंगे। और उससे उनको प्रभाव हुआ, वो भक्ति में कुछ आगे बढ़े। तो एक शुद्ध भक्त क्या सोच रहे हैं, कैसे बर्ताव कर रहे हैं, यह समझना बड़ा मुश्किल है। एक्चुअली समझ ही नहीं सकते क्योंकि हम उस चेतना पे ही नहीं हैं। तो इसलिए काफी संभावना है कि व्यक्ति का अपराध बन जाए। वेरी इंटरेस्टिंग। तो यहाँ पे इस प्रकार से वो बोल रहे हैं, कुछ भक्त प्रश्न कर रहे हैं, सख्य व्यवहार करते कि समझ नहीं आया, सख्य मतलब दोस्त का व्यवहार करते हुए, दोस्त का व्यवहार करते हुए। ओके, आप क्या कहते थे? मान भगवान के हमें तो याद नहीं आ रहा कोई अपराध किया आपने। <laughs> भगवान तो बड़े दयालु हैं। तो मैं कहता था हे कृष्ण, हे यादव, हे मित्र, हे यार। <laughs> अरे यार, हाँ। वैसे देखिए बात तो यह है कि भगवान इस तरह के संबोधनों को सुनने के लिए तर, तरस से तो नहीं कहना, he is hankering, he is eager. ये सब लोग गोविंदम आदि पुरुषम तमाम बजावे बोलते रहते हैं, भगवान को मजा नहीं आता है। भगवान चाहते हैं कि हमारा मित्र हमको ऐसे बोले। भगवान को इस प्रकार के नामों से पुकारना, पुकारना अनादर सूचित करता है, लेकिन केवल ये अर्जुन के भाव में है। अदरवाइज आपने मैंने बता दिया कि कृष्ण बोलना कोई अपराध नहीं है। कृष्ण में श्री उपसर्ग ना लगाना अनादर है, श्री कृष्ण बोलना चाहिए। हम लोग हरे श्री कृष्ण Hare Krishna हरे श्री कृष्ण नहीं बोलते, Hare Krishna ही बोलते, क्योंकि वहां पे वह मंत्र दिया गया है। लेकिन पॉइंट इस कि इस तरह से बोलना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम लोग कृष्ण बोल रहे हैं तो वह अपराध है, ना राम बोल रहे हैं तो अपराध है, क्योंकि हम लोग कृष्ण बोल रहे हैं तो क्या स्मरण कर रहे हैं, हम कृष्ण भगवान का स्मरण कर रहे हैं। लेकिन यहां कृष्ण बोलना क्यों अपराध है वह देखा जाएगा अभी। यहां पे एक अर्थ बता रहे हैं कि श्री कृष्ण श्री लगा के बोलना चाहिए, नहीं बोल रहे तो इसलिए अपराध है। आगे और टीका में बताया जाएगा। यादव संबोधन भी अनादर युक्त है क्योंकि वह भगवान कृष्ण का यदुकुल में राजकीय स्थान प्रकट नहीं करता। उन्हें भगवान को यादव श्रेष्ठ आदि कहकर संबोधित करना चाहिए। हे यदुनंदन, हे यादव श्रेष्ठ, ऐसे बोलना चाहिए।
मित्र कहना भी अनादर था क्योंकि वे उनको अपने समान मान रहे थे। साथ ही तो स्पष्ट है बातें, साथ ही खेलते, शयन करते, बैठते और खाते समय परिहास के लिए मैंने आपका सत्कार नहीं किया। भाई यहाँ क्या नियम है? ऐसा तो नहीं कि आपने गिरिराज जी को भोग लगाया साथ में भाई आप, आप भी समोसा चबा रहे हैं, <laughs> ऐसा नहीं होता है। भगवान ग्रहण कर ली उसके बाद हम ग्रहण करते हैं, पर्दा डालते हैं तब खाते हैं कि नहीं? We don't eat before Krishna and we don't eat with Krishna, है ना? ना तो हम भगवान के पहले खाते हैं ना उनके साथ में खाते हैं, भगवान के सामने भी नहीं खाते, पर्दा करके बाद में बाहर खाते हैं। यही तरीका है ना, नहीं तो अपराध माना जाएगा। लेकिन यहाँ कह रहे हैं कि साथ में खाते हैं, साथ ही खेलते, शयन करते, बैठते और खाते समय परिहास के लिए मैंने आपका सत्कार नहीं किया, मजाक किया आपके लिए, आपके साथ। आप सत्यवाक व सरल हैं, परंतु व्यंजनात्मक प्रयोग के द्वारा मैंने अकेले में और अन्यों के समक्ष आपका अपमान किया है। ये समझ में आया आपको? भगवान हमेशा सत्य ही बोलते हैं, लेकिन अर्जुन ने क्या बोला? अरे भाई कृष्ण तुम्हारा एक बड़ा अच्छा गुण है। क्या गुण है दोस्त? तुम सच झूठ कभी नहीं बोलते हो। तो अब ये बात सत्य है कि भगवान सत्य ही बोलते हैं, लेकिन यहां पे अर्जुन का प्रयोग क्या था कि तुम झूठ बोलते हो। सरकैज्म, व्यंजन मत, व्यंजनात्मक मतलब होता है सरकैज्म, जो आप बोल रहे हैं वह उसका अर्थ नहीं है। भाई जैसे कभी कभी मजाक में कोई कहता है भाई तुम तो बड़े बुद्धिमान हो, उसका मतलब क्या है? मूर्ख हो। यस, मान लो कोई गलत काम कर दे और फिर कहे कि तुम तो बड़े बुद्धिमान हो भाई, बड़ी अकल लेके आए हो, तो वहां इसका अर्थ ये नहीं कि बड़े अकल लेके आए हो, मतलब वहां पे यह है कि तुम्हारे पास अकल है ही नहीं। ये तो आप लोग प्रयोग सुने होंगे, भैया अब आपसे बड़ा दानी तो कोई है नहीं, तो यहाँ, <laughs> यहाँ प्रशंसा नहीं हो रही है, समझ में आया? यहाँ तो बोला जा रहा है कि आप कंजूस हैं, है ना। मान लो किसी से आप कुछ डोनेशन मांगने जाएं और दो रुपए निकाल के दे, तो <laughs> आप क्या कहेंगे, दो रुपए, आप तो बहुत बड़े दानी हैं। तो वहां पे दानी जो शब्द है वह व्यंग के लिए कहा गया है। उसके बाद सरल हैं, तुम बड़े सीधे हो। सरल समझ आया, भगवान सीधे हैं, वेल सीधे भी हैं और उनसे बड़ा कोई छलिया भी नहीं है। द्यूतम छलेतामस्मि, कोई भगवान से छल करना चाहता है तो भगवान से कोई छल नहीं कर पाएगा, उसके संग छल कर देते हैं। जैसे एक छल किए थे भगवान वृकासुर के संग। वृकासुर को शिव जी से आशीर्वाद मिला कि जिसके सर पर हाथ रखेगा वो मर जाएगा। तो अब भागे वो शिव जी को मारने के लिए, भागा, भागे क्यों? अब तो भस्मासुर भाग रहा है और शिव जी आगे आगे भाग रहे हैं और हाँफ रहे हैं शिव जी, और रास्ते में भगवान एक छोटा बच्चा बन करके, ब्राह्मण का बच्चा बनकर वहां पे खड़े हो गए और बोले कि हे शकुनी नंदन, शकुनी के पुत्र। अब जब वे बोला तो लग, वो सोचा कि लगता है मेरे पापा की रिलेटिव है। <laughs> बोला इसे कैसे पता कि मेरे पिताजी का नाम क्या है? तो उसे विश्वास हुआ कि ये हमारा कोई जानकार है <laughs> शकुनी नंदन। फिर, फिर भगवान कहते हैं आप अपनी देह को इतना कष्ट क्यों दे रहे हैं? अब प्रभुपाद कहते हैं वहां पे कि असुरों को देह को कष्ट, देह के बारे में बताइए तो उनको बड़ा अच्छा लगता है। तो कोई पूछे कि आप अपने इतने अपने देह को कष्ट क्यों दे रहे, तो समझा अच्छा ये लग रहा है हमारा हितैषी। तो उन्होंने बताया ऐसा था, शिव जी ने मुझे आशीर्वाद दिया, अब मैं उनको मारना चाहता हूँ। तो अरे अब आप कहाँ शिव जी की बात पर विश्वास करने लगे। देखिए दक्ष के यज्ञ में जब से उसको शाप मिला है उसकी कोई बात सत्य नहीं होती है। तो आ, न, देखिए अब आप कुछ मत सोचिए, अब अपने सर पे हाथ रख के देखिए, आप कुछ नहीं होगा, और नहीं होगा तो जान से मार दीजिएगा उसको। अब भगवान ने छल किया, उसने सर पे हाथ रखा, मर गया। तो भगवान अपने शब्दों के द्वारा मोहित कर देते हैं, करते हैं कि नहीं? तो क्या यहाँ भगवान सरल है? सरल नहीं, छल किया उस आ, क्या नाम से उस भस्मासुर को। तो फिर भी भगवान से वो कहते हैं कि आप बड़े सरल हैं, बहुत सीधे हैं, जिस प्रकार से आपका अपमान किया। और जब ऐसा बोला होगा कि भाई भगवान कृष्ण तुम तो बड़े सत्यवादी हो, तो बाकी मित्र हंसे होंगे, हाँ भैया कृष्ण तो बड़े सत्यवादी हैं। अब इस प्रकार सब लोग कृष्ण का मजाक बना रहे हैं। ऐसा होता है कि नहीं? किसी की टांग खींची जाती है, बाकी सब लोग मिल करके उसमें हंसते हैं। जैसे भगवान अपने भक्तों के संग बैठ के भोजन कर रहे होते हैं गोलोक में, तो वह एक भक्त कहता है, सखा कहता है, हे कृष्ण इतना सुंदर वस्तु, ऐसे टिफिन खोल कर, इतना ओहो इतना सुंदर वस्तु, ये तो मैं किसी को नहीं दूंगा। तो अरे मित्र दो, अरे मित्र दो, अच्छा नहीं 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 मैं किसी को नहीं दूंगा, नहीं नहीं ये दो मित्र दो, थोड़ा खिलाओ तो। अब कहते आंखें बंद करो, तो कृष्ण आंखें बंद करेंगे, कहेंगे मुंह खोलो, मुंह खोलेंगे और मुंह में फूल फेंक देगा, मुंह में फूल डाल देगा कृष्ण के। तो ये कितना मजाक की बात है, लेकिन कृष्ण को अच्छा लगता है। फिर सब लोग ताली बजाएंगे, ये ये <laughs> ऐसा चल रहा है, ये भगवान के संग चल रहा है। यही सब देख करके तो ब्रह्मा जी भी मोहित हो गए। तो अर्जुन भी इसी प्रकार से, और नॉट टू दैट एक्सटेंट, लेकिन अर्जुन भी इस प्रकार से अपराध उनको लग रहा है कि ये, तो ऐसा क्षमा मांग रहे हैं। जो कुछ भी मैंने कहा या बर्ताव किया जिससे अपराध उत्पन्न होता है उसके लिए मुझे क्षमा कर दीजिए। वैसे ये हमें तो जरूर कहना चाहिए, क्योंकि दिन भर में कुछ ना कुछ अपराध बना ही रहता है, लेकिन अर्जुन जैसे भक्त कोई अपराध नहीं करते। एक बात ध्यान से सुन लीजिएगा कि प्रेम के स्तर पर अपराध हो ही नहीं सकता। भाव स्तर से प्राय कोई गिरता नहीं है, लेकिन वहां पे अपराध की एक संभावना होती है। लेकिन जो भगवत प्रेम के स्तर पर हैं उनका अपराध हो ही नहीं सकता, वह पतित हो ही नहीं सकते। तो अपराध होता तो उनका पतन हो जाता, लेकिन अपराध हो ही नहीं सकता। वो खाली सब मान रहे हैं, नम्रतावश मान रहे हैं, क्योंकि भगवान के ऐश्वर्य को देखें कि उनसे अपराध हुआ है।
इस प्रकार वे भगवान से अनुनय विनय कर रहे हैं। हे अच्युत, अर्थात अपराध को सहन करके भी आप मेरे मित्र बने रहते हैं। बड़ा सुंदर मतलब। अच्युत मतलब जो अपनी स्थिति से कभी च्युत नहीं होते। एक बार भगवान से जीव का संबंध स्थापित हो गया, स्थापित से मेरा मतलब है कि जागृत हो गया, तो अब भगवान उस संबंध को कभी विस्मृत नहीं होने देते। तो यही कह रहे हैं कि आप अच्युत हैं, चाहे इस मित्रता के लिए कितना भी अपराध सहन करना पड़े, आप सहन करते हैं। He never breaks the relationship. Actually, he has never broken with any one of us. अगर भूले हैं तो हम भूले हैं, भगवान कभी नहीं भूले अपनी तरफ से। ऐसा इसलिए है क्योंकि आपका अतर्क्य प्रभाव है, अप्रमेय। आपके प्रभाव को, आपके गुणों को कौन समझ सकता है? आपके गुण तर्क के अंदर नहीं आते हैं। सारार्थ वर्षिणी बड़ी सुंदर है। हाय हाय, ऐसे महामहेश्वरवान आपके प्रति मैंने अनगणित अपराध किए, जिनके प्रति एक भी अपराध नहीं करना चाहिए उनके प्रति मैंने अनगणित अपराध किए। ये व-, ये शुद्ध भक्तों का दैन्य होता है जिस प्रकार से वो बोलते हैं, अपराध करते नहीं है। इस प्रकार का अनुताप करते हुए अर्जुन सखेति कृष्णेति इत्यादि कह रहे हैं। अर्जुन कहते हैं, हे कृष्ण, अर्थात आप अर्धरथी के रूप में भी अप्रसिद्ध, व-, ये स्पेलिंग मिस्टेक है, वसुदेव नामक मनुष्य के पुत्र कृष्ण के रूप में प्रसिद्ध है। वासु नहीं होना चाहिए, वसु होना चाहिए। मतलब आपके पिताजी तो अर्धरथी के रूप में भी प्रसिद्ध नहीं है, अर्ध रूप रथी के रूप में प्रसिद्ध है ये नहीं बोल रहे हैं, अर्धरथी के रूप में भी प्रसिद्ध नहीं है और उनके बेटे आप कृष्ण हो, इस आशय से मैंने कहा। किंतु मैं अतिरथी राजा पांडु के पुत्र अर्जुन के रूप में प्रसिद्ध हूं। मेरे पिताजी बहुत शक्तिशाली थे, ऐसा करके मैं प्रसिद्ध हूं अर्जुन। कई बार बोला ना पांडु पुत्राणाम, तो पांडु पुत्र का क्या अर्थ है? पांडु जो विश्व विजेता थे, जिनके बारे में भागवत हमने सुना था, एक धनुष मात्र से पूरे और अकेले रहते हुए और एक धनुष मात्र से पूरे विश्व को जीत लिए थे। ऐसे पांडु का पुत्र मैं अर्जुन के रूप में प्रसिद्ध हूं और आप वसुदेव के पुत्र के रूप में प्रसिद्ध हैं, जो कि युद्ध में बहुत शक्तिशाली नहीं थे। इस आशय से मैंने आपको कृष्ण कहा है। कृष्ण किसका बेटा है? वसुदेव जी का। तो वसुदेव जी कौन है? अर्धरथी मतलब आधे रथी, मतलब र-, रथ पे दो लोग बैठे हों, दो लोग मिलकर युद्ध करें, ऐसा कुछ अर्धरथी कहा जाता है। और अतिरथी मतलब एक साथ ही हजारों रथियों से वह जो युद्ध कर ले उसको महारथी, अतिरथी ऐसा कुछ कहा जाता है। हमने प्रथम, अ, प्रथम अध्याय में सुना था सब बातें। तो यानी मेरे पिताजी बहुत प्रसिद्ध योद्धा है और आपके पिताजी बहुत अच्छे योद्धा नहीं है, इस तरह से मैंने, इस आशय से मैंने कृष्ण कहा, ये अपराध है। अब मुझे अ-, आचार्य बोलना तो सही होगा, लेकिन कृष्ण को ऐसा नहीं बोले होंगे, पता नहीं क्यों ऐसा कह रहे हैं, but that's how they're explaining.
हे यादव अर्थात यदुवंशी, आपका राजत्व भी नहीं है, अर्थात आप लोग राजा बन नहीं सकते हो, किंतु पूर्ववंशी मेरा राजत्व है, मैं राजा बन सकता हूं। मान लीजिए युधिष्ठिर महाराज नहीं होते या भीम भी नहीं होते तो अर्जुन राजा बनते, इनको राज्याधिकार प्राप्त था, ये अर्थ। तथापि आपके साथ मेरा जो सखा भाव है वह आपके पैतृक कारण अथवा कुल के प्रभाव से नहीं, अपितु आपके कारण ही है। इसी अभिप्राय से सख्य भाव के कारण मैंने आपको हठपूर्वक तिरस्कार सहित ऐसे वचनों को कहा है, उसके लिए मैं आपसे क्षमा प्रार्थना करता हूं। यही उत्तर पद के साथ अन्वय है। उत्तर पद का मतलब बयालीसवें श्लोक के अंत में कहा तत्क्षामये, आप मुझे क्षमा कीजिए, वही आपको प्रथम श्लोक में भी जोड़ना होगा। कहने का मतलब यह है कि मेरा मित्रता आपसे डायरेक्ट थी, अब आपके पिताजी क्या थे नहीं थे उससे मतलब नहीं है, आपको मैंने सीधे अपना सखा मान करके आपके प्रति अपराध किया। उस प्रमादवश अथवा स्नेहवश परिहास के निमित्त क्रीड़ा कौतुक में, क्रीड़ा करने के लिए, खेल करने में आपके उस विश्वरूपात्मक स्वरूप की महिमा तिरस्कृत हुई। ये जो आप विश्वरूप हैं इसका मैंने तिरस्कार किया क्योंकि मैं समझ नहीं पा रहा था कि आपका विश्वरूप भी है। अर्थात एकांत में अथवा सखाओं के समक्ष आप सत्यवादी, निष्कपट, परम सरल हैं इत्यादि वक्रोक्तियों के द्वारा, वक्र उक्तियों के द्वारा, टेढ़े बोलों के द्वारा, टेढ़े वचनों के द्वारा, वक्र मतलब होता है जिसका अर्थ सीधा नहीं हो, जो सीधा ना हो उसे वक्र कहेंगे। वक्रतुंड महाकाया, क्या किसका किसका गुण है बताइए? गणेश जी। तो वक्रतुंड मतलब जिनका सूंड टेढ़ी है, सीधी नहीं है, सीधी नहीं होती ना, I don't know, नहीं होती, टेढ़ी होती है। तो वक्रतुंड महाकाया सूर्य कोटि समप्रभा ऐसे करके है। तो वक्र का अर्थ होता है टेढ़ी, तो टेढ़ी उक्ति से आपने कभी किसी को बोला ऐसे, या आपने को किसी ने बोला आप बड़ा टेढ़ा बोलते हैं, ये शब्द सुना आपने? यानी जो वो बोल रहे हैं उसका अर्थ वह नहीं होता, कुछ अलग अर्थ होता है और जो चुभता भी है। हाँ, सीधा जवाब नहीं देंगे, कुछ बोलेंगे तो उसको उल्टा ही बोलेंगे। आपने खाना बना लिया तो कोई और बनाता है क्या? <laughs> तो इस तरह की बातें बोलते हैं ना। हाँ, यस, तो <laughs> लोग टेढ़ा वचन बोलते हैं। तो इत्यादि वक्रो वक्र उक्तियों के द्वारा जो तिरस्कृत हुए हैं, इस प्रकार के हजारों अपराधों के लिए मैं क्षमा मांगता हूं। हे प्रभु, आप मुझे क्षमा करें, यही आपसे अनुनय करता हूं। तात्पर्य, यद्यपि अर्जुन के समक्ष कृष्ण अपने विराट रूप में हैं, किंतु उसे कृष्ण के साथ अपना मैत्री भाव स्मरण है, इसलिए वह मित्रता के कारण होने वाले अनेक अपराधों को क्षमा करने के लिए प्रार्थना कर रहा है। वह स्वीकार करता है कि पहले उसे ज्ञात न था कि कृष्ण ऐसा विराट रूप धारण कर सकते हैं, यद्यपि मित्र के रूप में कृष्ण ने उसे यह समझाया था। ये कब समझाया था? दशम अध्याय के अंत में समझाया था।
एकांशीनस्तो जगत अथवा बहुनैतेना किम ज्ञातेन तवार्जुना विष्टभ्याहमिदं कृष्णम एकांशेन स्थितो जगत। अब अर्जुन अपने ऐश्वर्यों के बारे में अधिक क्या बोलना है, इतना समझ लो कि मैं अपने एक अंश से पूरे जगत को व्याप्त करता हूं। विष्टभ्याहम अहम कृष्णम एकांशेन स्थितो जगत। जब यह अर्जुन ने सुना तब उन्होंने भगवान को बोला था कि आप अपना विश्वरूप हमको दिखाइए। उसके बाद इस ग्यारहवें अध्याय में विश्वरूप दिखाया था। अर्जुन को यह भी पता नहीं था कि उसने कितनी बार हे मेरे मित्र, हे कृष्ण, हे यादव जैसे संबोधनों के द्वारा उनको अनादर किया है और उनकी महिमा स्वीकार नहीं की। कितना सुंदर बात प्रभुपाद पे बोल रहा है। ऐसा नहीं है कि केवल एक बार बोला है कि कृष्ण यादव और सखा, कई बार बोला और कितनी बार बोला उसकी याद उनको नहीं है। वो हर बार अपराध हुआ और भगवान कुछ बोले भी नहीं। यहाँ इस जगत में आप देखते हैं कि कोई व्यक्ति थोड़ा सा अपराध करता है तुरंत हम मुंह बना लेते हैं, तो व्यक्ति सोच जाता है अरे क्या हो गया, आप हमसे गुस्सा है? नहीं। आप हमसे गुस्सा है क्या? हमसे गुस्सा है? नहीं नहीं नहीं। हम लोग एक दो बात में ही गुस्सा हो जाते हैं, एक ही बात में, दूसरा बात में नहीं, एक ही बात को सहन नहीं कर पाते। और भगवान को इतना वो कहे तो कहे कोई हिसाब नहीं कि मैंने कितने अपराध किए। किंतु कृष्ण इतने कृपालु हैं कि इतने ऐश्वर्य मंडित होने पर भी अर्जुन से मित्र की भूमिका निभाते रहे। मतलब कृष्ण ये नहीं कहा अरे भाई रिश्ते में तो हम विश्वरूप लगते हैं, नाम है श्री कृष्णा, <laughs> हमको आप श्री कृष्ण बोल रहे हो, सखा बोलते हो, समझ में नहीं आते, देखो मेरा विश्वरूप देखो, वहीं भगवान फैलना शुरू नहीं कर दिए थे, है कि नहीं? हाँ, ऐसा हो जाता है। ऐसा हो, ऐसा जगत में दिखाते हैं कि तुम हम, हमको मित्र मानते हो, देखो हमारा ये विश्व, हमारा विश्वरूप देखो कि हम कितने समर्थ हैं। तुरंत अपना विश्वरूप दिखाने लगते हैं, जो कि बहुत छोटा होता है <laughs> इंसिडेंटली। लेकिन भगवान ऐसा नहीं किए, वो मित्र हैं तो बस मित्र हैं। ओके, भगवान ने यहाँ विश्वरूप अर्जुन को इसलिए नहीं दिखाया है ताकि वो क्षमा प्रार्थना करें। अर्जुन देखना चाहते थे और अर्जुन भी देखना नहीं चाहते थे, ये भी हम सुन चुके हैं। अर्जुन केवल इसलिए बोले ताकि आगे के जो फ्रॉड लोग हैं उनके सामने ये होलोग्राम लग जाए। समझ में आया आपको? कभी कभी कंपनी है अपने स्टिकर पे एक होलोग्राम लगाते हैं, थ्री डी फोटो रहती तो इधर से देखिए उधर अलग अलग रूप दिखते हैं, तो उससे व्यक्ति मान लेता है कि ये प्रमाणिक कंपनी है। तो भगवान ने विराट रूप अपने अनेक रूप, रूप दिखाए तो एक होलोग्राम की तरह ना अनेक अनेक रूप दिखाई पड़ रहे अलग अलग एंगल से। तो व्यक्ति देखे कि भाई क्या इस रूप, इस भगवत स्वरूप में जिसको लोग भगवान कह रहे हैं, क्या उसमें ये विश्वरूप का होलोग्राम है या नहीं है, और नहीं है तो उसे रिजेक्ट कर देना चाहिए। तो अर्जुन केवल भगवान की भगवत्ता को स्थापित करने के लिए ऐसा बोले, नहीं तो उनको कोई इंटरेस्ट नहीं, जैसे कि आगे के श्लोकों में क्लियर हो जाएगा, उनको बिल्कुल इच्छा नहीं विश्वरूप देखने की, उनका तो मैत्री का मूड डिस्टर्ब हो गया।
लेकिन भगवान ने इससे पहले कभी दिखाया नहीं कि देखो मैं कितना महान हूं। ऐसा होता है भक्त तथा भगवान के बीच दिव्य प्रेम का आदान प्रदान। मतलब ऐश्वर्य, सर्व ऐश्वर्यमय होते हुए भी भगवान अपना ऐश्वर्य नहीं प्रस्तुत करते हैं, अपितु अपना माधुर्य ही प्रस्तुत करते हैं। अगर आपको याद हो तो भगवान ने कहा भी था कि दिव्यम ददामिति चक्षुम पश्य में योगम ऐश्वरम, मैं तुमको दिव्य चक्षु दे रहा हूं, अर्थात तुम्हारे माधुर्य अनुभव करने वाले चक्षु, इस ऐश्वर्य अनुभव करने वाले ऐश्वर्य रूपी ऐश्वर्यमय रूप को देखने वाले चक्षु नहीं है, इसलिए तुमको ऐश्वर्य का अनुभव करने वाले चक्षु दे रहा हूं। ये दिव्य का अर्थ था। सब भूल जाओ, यही अब थोड़ा टाइम लगता है समझने में। हाँ, यस। जीव तथा कृष्ण का संबंध शाश्वत रूप से स्थिर है, मतलब आपका एक विशेष संबंध है और मेरा संबंध आप नहीं बताना, और मैं भी आपका संबंध नहीं बताऊंगा, और कहीं से सुन के भी मत आना, और मान लो सुन भी लिया तो मुझे मत बताना, और मुझे बताएंगे तो मुझे अपराध करना पड़ेगा। बहुत बड़ी बात हम कह रहे हैं कि कभी हमारे इस ग्रुप में जो भक्त हैं या कोई भी इस प्रवचन को सुन रहा हो, कभी नहीं कहना कि मेरा ये स्वरूप है। <laughs> Make sense? You know it and you know it, you don't have to learn from someone else. क्या बोल रहे हैं प्रभुपाद? शाश्वत रूप से स्थिर है। कभी कभी चिंता करते हैं प्रभु जी, बड़ी चिंता करते हैं, प्रभु जी मान लीजिए मेरा वैकुंठ में भाव है, मेरा ये भाव है, मेरा वो भाव है, तो मान क्या ले, हमको जानते हैं आपका स्वरूप, आपका स्वरूप आपको अपने आप मालूम चल जाएगा। Don't worry too much about that, just chant Hare Krishna. जीव तथा कृष्ण का संबंध शाश्वत रूप से स्थिर है, इसे भुलाया नहीं जा सकता। जैसा कि हम अर्जुन के आचरण में देखते हैं, तो प्रश्नों का पर हम कैसे भूल गए? यही भगवान की माया शक्ति है जो असंभव कार्य को कर रही है। और जब हम भक्ति करते हैं तो भगवान करते क्या हैं? भगवान धीरे धीरे करके इस माया के प्रभाव को हटाते हैं। किस रूप में? जो पेल वस्तुएं हैं जिनमें कुछ सुख नहीं है, जिसमें अविद्या के कारण हम सुख मान रहे हैं, उससे भगवान उसको हट खींचना शुरू कर दे रहे हैं। मैं समझा पा रहा हूं इस बात को? और जब उन चीजों से टेस्ट हटना शुरू हो जाता है, उससे समझना चाहिए कि हमारी स्वरूप का प्रकाशन हो रहा है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि स्वरूप का प्रकाशन हो गया है, द प्रोसेस हैज स्टार्टेड, मैं यह कह रहा हूं। जब जगत की वस्तुओं के प्रति वैराग्य, अर्थात उनमें जो भो-, जो सुख भावना है वो सब समाप्त होने लग जाए, तो उपादेय बुद्धि कहना चाहिए कि बहुत अच्छी है, ये सब समाप्त होने लग जाए और भगवान की भक्ति के प्रति भावना होने जाए कि बड़ी अच्छी चीज़ है, तो इससे समझना चाहिए कि हम स्वरूप उपलब्धि की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। क्योंकि स-, जब हम पूरी तरह स्वरूप सिद्ध हो जाएंगे तब हमें भगवान के अलावा और कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा। ये बात है।
यद्यपि अर्जुन विराट रूप का ऐश्वर्य देख चुका है, किंतु वह कृष्ण के साथ अपनी मैत्री नहीं भूल सकता। ये बड़ा स्पष्ट है। और कुछ प्रश्न है भक्तों के, मैं देख लेता हूँ। जो लोग भक्त भगवान कृष्ण, जो भक्त भगवान कृष्ण को तू तड़ाक करके बोलते हैं, जैसे कृष्ण सबका पालन कर रहा है, कृष्ण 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 मुझसे प्रचार करवा रहा है, इस तरह से कहना भी अपराध है। पता नहीं ऐसा वो क्यों कहते हैं। क्या मैंने कभी कैसा कहा? I don't think so. हम तो भगवान को हमेशा रिस्पेक्टफुली अप्रोच करते हैं कि अभी तो भगवान के प्रति भगवान का ही भाव है, अभी तो एटलीस्ट कृष्ण करवा रहे हैं। यहाँ तक मुझे याद आ रहा है कि मैं तो हमेशा ऐसे ही बोला हूँ, भगवान करवा रहा है, ऐसा तो ऐसा सुनने में अच्छा भी नहीं लगता। नहीं, मैं मुझे या अपराध तो देखिए भाई, अपराध तो मैंने भी बहुत सारे किए, लेकिन ये अपराध मुझे नहीं लग रहा कि मैंने किया। तो हम तो नहीं, और ना ही मैं कभी ऐसे लोगों से मिला हूँ। पता नहीं ऐसे क्या, I don't know why they use the such words and how can they use such words, what what reason they have to use such words, मुझे नहीं पता। गीता का ज्ञान भी विश्वरूप देखने के बाद अर्जुन भगवान, गीता का ज्ञान विश्वरूप देखने के बाद अर्जुन भगवान को किस दृष्टि से देखते, भगवान के रूप में यह सखा गया। देखिए, भगवान जब अपने ऐश्वर्य को प्रकट कराते हैं तो द्वारका के पार्षद उनको भगवान के रूप में देखने लगते हैं, अन्यथा वह उनको अपने मित्र मित्र जो भी संबंध उसके अनुसार ही देखते हैं। ये बात है। यदि कृष्ण की माया हमें भुला देती है तो फिर भागवत प्राप्ति के पश्चात वो क्यों बुना नहीं भुला देती? क्योंकि भगवान भूलने नहीं देते। हम भूलने की इच्छा रखते हैं, इसलिए भगवान की माया हम पर कार्य करती है। कृष्ण भूलिया जीव अनादिर बहिर्मुख अते माया दे, नहीं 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 तार झापट ये धरे क्या श्लोक है? कृष्ण भूलिया जीव भोगो वांछा करे, निकटस्थ माया तारे झापट ये धरे। तो कृष्ण को भूल करके जीव भोग की वांछा करता है, इसलिए पास में स्थित माया उसको पकड़ती है। तो आध्यात्मिक जगत में तो माया है नहीं, न यत्र माया, सुना था हमने भागवत, वहां माया नहीं है। योग माया है लेकिन महामाया नहीं है। और आप पहले पहुंचे तो सही धनंजय प्रभु, आप इस धन को इकट्ठा तो करें, इनको बड़ी चिंता है वहां पहुंचे यहां तो नहीं आएंगे। आप ये बताइए कि कभी आप एक 24 घंटा टॉयलेट में बिताए हैं क्या? कभी बिताए टॉयलेट में, लेटरिन में, वो भी सुलभ शौचालय में जहां लेटरिन पड़ी हो हर जगह? कभी सोचे, सपना आया कभी वहां बैठे हुए हैं 24 घंटा, जो बार बार ये प्रश्न करते हो?
अरे मूर्खता करिए तो कम से कम दो बार करिए, चार बार करिए, पच्चीस बार तो मत कीजिए। क्या क्यों बताइए, आप लोग यहाँ प्लान करें कि हम लोग लेटरिन में मकान बनाएंगे, अपना सुलभ शौचालय खोलेंगे, वहीं रहेंगे। यहाँ रास्ते में आते हैं, यहाँ पे लोग मूत्र कर किए रहते हैं, इधर राधे राधे धाम में क्या उसके सामने आते हैं, है ना, उस दो रोड का ऐसे कॉर्नर है, एक कॉर्नर में लोग मूत्र इकट्ठा किए हुए हैं, एक तरफ आप देखे होंगे वहां पे, तो उस तरफ से एक सेकंड के लिए स्कूटर नहीं लेके जाने का मन करता। आप मेरी बात से रिलेट कर पा रहे होंगे। तो ये पूरा जगत, स्पेशली मटेरियल वर्ल्ड, स्पेशली अगर पृथ्वी की बात करें, वो ऐसा बताया जाता है कि जहां पे देवता मल भी नहीं त्यागना चाहते, और, और, और वैकुंठ की दृष्टि में तो पूरा जगत ही नगण्य है। तो वहां के सुख को त्याग करके यहाँ पे आप दोबारा आएंगे तो कुछ अकल ला के प्रश्न करना चाहिए, अगर है तो, और नहीं है तो प्रश्न मत कीजिए करिए फालतू में एक ही प्रश्न बार बार। वहां जाएंगे तो गिर जाएंगे, भुला देंगे कैसे करके। और मेरे गुस्सा होने का प्रयोजन भी नहीं, क्योंकि आपके पास अकल आ भी नहीं रही है। जब भक्ति करने से व्यक्ति को यह अनुभव होने लगता है कि उसे वैराग्य हो रहा है और इस वजह से वे भक्ति से ड्रॉप करने लगे, तो उनको क्या कहा जाए? बेवकूफ कहा जाए। <laughs> और क्या बात है, अरे संडास से तो वैराग्य होना ही चाहिए ना। संडास से, संडास समझते हैं ना, लैटरिन से वैराग्य क्यों नहीं हो रहा? ये शरीर लैटरिन स्थान है कि नहीं? सुलभ शौचालय है कि नहीं? इससे वैराग्य नहीं, किसका नहीं है जरा बताइए, हाथ खड़ा कीजिए कि कौन अपने पेट में मल लेके नहीं घूम रहा। तो अब अगर कोई ऐसा कोई बेवकूफ हो तो क्या कर सकते हैं? कोई कहे कि हमको इस जगह से वैराग्य नहीं चाहिए तो उस गधे को क्या कहा जाए? अब हम संकल्प लिए थे कि गुस्सा नहीं होंगे, लेकिन हम आप, आपके प्रश्न पे गुस्सा नहीं हो रहे हैं, हम उन, उन मूर्खों पे गुस्सा हो रहे हैं कि जो अरे हम यहाँ मांग रहे हैं वैराग्य नहीं हो रहा है, उनको वैराग्य नहीं चाहिए, तो ऐसे बेवकूफों को क्या कहा जाए? भौतिक आसक्ति काटने के लिए हम प्रयास कर रहे हैं तब तो छूट नहीं रही है, खाने में है, सोने में, कहाँ कहाँ पे है, और है ना भजन कर रहे हैं तब भी कहीं ना कहीं थ्रेड्स, <laughs> इनविजिबल थ्रेड्स <laughs> लगे रहते हैं, आसक्ति छूट नहीं रही है, कहाँ कहाँ फंसी पड़ी है। और ये लोग सोच रहे हैं कि ऐसा इतनी जल्दी वैराग्य प्राप्त हो जाएगा, इनको हमको हमको वैराग्य नहीं चाहिए। <laughs> वैराग्य बहुत अच्छी चीज़ है भाई। इसका मतलब है कि भक्ति ठीक से कर ही नहीं रहे। वासुदेव भगवती भक्ति योग प्रयोजिता जनयति आशु वैराग्यम ज्ञानम चेद हेतुकम। जो व्यक्ति भगवान की भक्ति प्राप्त करने के लिए भक्ति कर रहा है उसके हृदय में वैराग्य बहुत आसानी से आता है, ज्ञान आ जाता है। ज्ञान हुआ नहीं है इसलिए वैराग्य नहीं हो रहा है। देखिए एक सिंपल सी बात समझ लीजिए कि जिसके पास खुद की प्रज्ञा नहीं है उसको ब्रह्मा जी भी ज्ञान देंगे तो वह समझ नहीं पाएगा। मैंने देखा है कि जो बुद्धिमान भक्त हैं वह एक बार में ही समझ जाते हैं, और जो मूर्ख हैं उनको समझाते हुए जो समझाने वाला है वही प्राण छोड़ देगा, उनको समझ में नहीं आएगा। So then what is the point? The point is you preach to intelligent people. मतलब इनके पास एक बात तो समझने के लिए बुद्धि होनी चाहिए ना। जब एक ही बात ना समझ में आए तो फिर क्या करेंगे बताइए? भूख शांत करने के लिए भोजन करते हैं या कहते हैं अरे हम भोजन करेंगे तो भूख शांत हो जाएगी भाई। अब ऐसे बेवकूफ क्या कहा जाए? हम भोजन इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि हमारी भूख शांत हो जाएगी, यही बात है ना।
जगत से वैराग्य या जगत के वस्तुओं को कृष्ण संबंधित देखना कौन सा बेटर है? देखिए, ये आपने अच्छी बात बोली है। देखिए, वैराग्य का मतलब यही है कि वस्तुओं को भगवान के संबंध में देखना, क्योंकि आप कुछ त्याग ही नहीं सकते हैं, क्योंकि आपका कुछ है ही नहीं। भाई, मैं कई बार एग्जाम्पल दिया कि हम लोग रेड फोर्ट को क्यों नहीं त्याग सकते हैं, क्योंकि रेड फोर्ट हमारा था ही नहीं। तो ये आप यहाँ जाए कि भाई हम रेलवे स्टेशन त्याग के आ गए। <laughs> रेलवे स्टेशन तुम्हारा कब था भाई? तो रेलवे स्टेशन में खड़े होने का अधिकार है, ये समझते हुए कि ये सरकार की प्रॉपर्टी है। सिंपल सी बात है। जैसे मैं इस घर में रह रहा हूँ जहाँ पे भी, तो मैं बिल्कुल स्पष्ट समझता हूँ कि घर मेरा नहीं है, ये घर मकान मालिक का है, या फिर प्रॉपर अवेयरनेस है तो ये घर भगवान का है। बेसिकली तो घर भगवान का है, तो घर भगवान का है तो उसका उपयोग भगवान की सेवा के लिए होना चाहिए। यही सही वैराग्य का अर्थ है। दैट मीन्स उस वस्तु से आसक्त न होना, उस भगवान की सेवा से आसक्त होना और भगवान की सेवा के लिए उस वस्तु का प्रयोग करना, यही है असली वैराग्य का अर्थ। मैं कहूँ नहीं, इस, इस फोन से मेरा कोई मतलब नहीं है, इस फैन से मेरा कोई मतलब नहीं, इस लैपटॉप से मेरा कोई मतलब नहीं है, इंटरनेट से मतलब नहीं है और प्रचार से मतलब नहीं है, तो भगवान कहेंगे तुमको मुझसे मतलब है कि नहीं है? <laughs> मैं तुमको, मैं चाहता हूँ कि इस यश मेरी वाणी का प्रचार हो, तो उसको देखना चाहिए। जैसे कोई एक सैनिक है, वह अपने राजा की या जो अपने सुपीरियर से उसकी आज्ञा को, उनको संतुष्ट करने के लिए वह आसक्त होता है, बाकी किसी चीज में उसको मतलब नहीं होता है, वह जिए या मरे या क्या हो। दैट इज प्रॉपर वैराग्य कि भगवान संतुष्ट हो जाए। प्रभुपाद जी बड़ा अच्छा कहते हैं कि हम लोग ना तो वेजिटेरियन है ना नॉन वेजिटेरियन है। अगर भगवान ने कहा होता कि चिकनम मटनम यो में भक्त्या प्रयच्छति तो चिकनम मटनम भी देते, लेकिन भगवान ने नहीं कहा चिकनम मटनम प्याजम लहसुनम यो में भक्त्या प्रयच्छति तदहम भक्ति उपरतम अश्नामी प्रतात्मना। अगर चिकन मटन लहसुन प्याजन भी कहते और वो हम तो और प्रेम से कोई देता है तो मैं खाता हूं तो भक्त वह भी देते। भक्त आर नॉट आर, बट भगवान ने ऐसा नहीं कहा, भगवान को बातें पसंद नहीं है, इसलिए भगवान के भक्त वैसी वस्तुएं भगवान को नहीं देते हैं। तो उनका वैराग्य इस अर्थ पे है कि भगवान में वो आसक्त हैं, ये अर्थ है। तो अच्छा बात आपने पूछी, कुछ पूछ रहे थे, बोलिए।
Hare Krishna प्रभु जी। प्रभु जी श्रीधरी का लास्ट लाइन में उस समस्त अपराध मात्रों को वहां से वो लास्ट लाइन नहीं समझ, वहां तक।
उन समस्त अपराध मात्रों को कहाँ लिखा, को अप्रमेय यानी जिनका प्रभाव चिंतन करने में ना आ सके, ऐसे आपसे मैं क्षमा मांगता हूं। स्पेलिंग मिस्टेक है, स्पेलिंग अप्रमेय मतलब अपरिमित, असीम, तो आपका प्रभाव कोई नहीं समझ रहा है, तो मैं भी आपका प्रभाव नहीं समझ पा रहा हूं का कारण मैंने आपके प्रति अपराध किया, इसलिए आपसे मैं क्षमा मांगता हूं। ये एक अर्थ है, बाकी तो बहुत सारे अर्थ है कि आपकी, आपकी क्षमाशीलता भी असीमित है, इसलिए क्षमा मांगता हूं। देखिए, bhagavad gita स्वयं भगवान है, तो भगवान के जैसे अलग अलग फैसेट्स होते हैं, ऐसे bhagavad gita के श्लोकों को आप अलग अलग अर्थ में ग्रहण कर सकते हैं, बट इट ऑल शुड, जो सारा उसका पर्यवसान है वो भक्ति में होना चाहिए। As long that is, as long as that is okay, तो फिर अंडरस्टैंडिंग ठीक है। सो रुक जाते हैं यहाँ पे। shrimad bhagavad gita की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।